Welcome to सपनों का रहस्य। हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनों का रहस्य पर स्वागत करते हैं। आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर थूक का देखना। अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसके मुंह में थूक खुश्क हो गया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला काम चोरी करेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसके मुंह से दूध का झाग या मक्खन निकला है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला किसी दूसरे व्यक्ति के साथ झूठ बोलेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसने किसी दीवार पर थूक दिया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अपना रुपया पैसा किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करेगा या फिर उसका अपने भाइयों के साथ झगड़ा होगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि वो धरती पर थूकता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर उस धरती को परचेज करेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसने किसी पेड़ पर थूका है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला कसम तोड़ेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने के अंदर ये देखे कि उसने किसी दूसरे व्यक्ति पर थूका है तो इसका मतलब है कि उसके बारे में झूठ बोलेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसका थूक गर्म है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला लंबा जीवन बिताएगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसका थूक ठंडा है तो इसका मतलब है कि उसकी बहुत जल्द मृत्यु होगी। और अगर कोई व्यक्ति सपने में देखे कि उसके मुंह में उसका थूक सूख गया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाले के आने वाले समय पर कंडीशन जो है वो काफी पतली होने वाली है। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसने किसी की जबान चूसी है या उसने किसी की जबान में अपनी जबान मिलाई है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला उस घर में विवाह करेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसके थूक का कलर चेंज हो गया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर कोई टेंशन और परेशानी देखेगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसके मुंह में थूक बंद हो गया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला एक चिंतक लाइफ बिताएगा। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसने ऐसे ही बस मुंह से बाहर थूक दिया है तो इसका मतलब है कि उसके मुंह से कोई गंदी और गलत बात निकलेगी। और अगर कोई व्यक्ति सपने में ये देखे कि उसके मुंह से थूक के साथ ब्लड या फिर बलगम आता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला किसी दूसरे व्यक्ति को कोई गंदी और गलत बात करेगा। मैं आशा करता हूं कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने। अनुमति चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ।